Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू गोभी मटर की सूखी सब्ज़ी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए जानते हैं इसकी रेसिपी। आलू गोभी मटर की सूखी सब्ज़ी बनाने के लिए हमें चाहिए एक गोभी, इस तरह से छोटे टुकड़ों में कटा हुआ, चार आलू छोटे टुकड़ों में कटे हुए, एक कटोरी हरा मटर, दो प्याज कटा हुआ, दो टमाटर छोटे टुकड़ों में कटा हुआ। इसके साथ ही हमें चाहिए दस बारह दाने मेथी के, हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, चार हरी मिर्च कटी हुई। अब एक कढ़ाई को गर्म करके उसमें चार चम्मच ऑयल डालेंगे। यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद का कोई भी ऑयल इसमें डाल लें और इसे गर्म होने दें। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें मेथी और जीरा डालेंगे। अगर आप मेथी ना खाते हो तो इसे स्किप करें। इसे 30 सेकेंड के लिए हल्का लाल करेंगे। साथ में हरी मिर्च डाल देंगे और इसे भी कुछ सेकेंड के लिए चलाएँगे। इसके साथ ही हम इसमें अब प्याज डाल देंगे और इसे दो मिनट के लिए हल्का सा भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। दो मिनट तक प्याज को भूनने के बाद अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। यहाँ पे मैं देगी मिर्च पाउडर यूज़ कर रही हूँ। ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। इसके साथ ही गरम मसाला डालेंगे, धनिया पाउडर भी डालेंगे और इसे भी अगले एक मिनट तक प्याज के साथ भून लेंगे। एक मिनट तक मसालों को प्याज के साथ भूनने के बाद अब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, साथ में नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू लो रखना है।
टमाटर को 30 सेकेंड तक भूनने के बाद अब हम इसमें सब्ज़ियाँ डालेंगे। आलू और गोभी डालकर हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले। इसे इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हम इसमें मटर के दाने भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इस समय यहाँ पे हमें गैस का फ्लेम लो रखना है और इसे ढककर आलू और गोभी पकने तक इसे पकाएँगे। यहाँ पे सब्जियों को पकने के लिए मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। टमाटर और बाकी सब्जियों से खुद ही पानी रिलीज़ होगा और ये उसी में पक जाएगी अच्छे से। ये देखिए सब्जियों से कितना सारा पानी निकल आया है और ये इसी के भाप में अच्छे से सारी सब्ज़ियाँ पक जाएँगी। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि सब्ज़ियाँ नीचे से जले नहीं। ये देखिए सब्जियों से कितना सारा पानी रिलीज़ हो चुका है और ये इसी के स्टीम में पक जाएगा अच्छे से। अब हम एक आलू को चेक करेंगे कि ये पका या नहीं। ये देखिए आलू अभी भी आधी कच्ची है। हम इसे फिर से ढक देंगे। दो मिनट और ढककर पकाने के बाद अब हम इसे फिर से चलाएँगे। ये देखिए सब्ज़ियाँ हमारी पूरी तरह से पक चुकी है। अब हम इसे दो तीन मिनट के लिए बिना ढके भून लेंगे। दो तीन मिनट तक सब्जियों को अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें कटा हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब हम गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया आलू गोभी मटर की सूखी सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसे आप रोटी, पराठे, पूरी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। अगर आपको मेरी सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाएँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको मेरी नई नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहेगी। और कमेंट में लिख के बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.